हेलो इनमिशकार दोस्तों दोस्तों आज के वीडियो में हम बात करने वाल है क्यों अरब देश इसराइल को हरा नहीं पाते है इसराइल कितना ताकत वरे है इस वीडियो में हम बात करने वाल है तो दोस्तों आज के वीडियो से आपको बहुत ही नोलेज मिलेगा इसलिए लोटूप चैनल बढ़ने हो तो नीचे रेट कलर के सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करना और उपर ओल बटन पर क्लिक करना है वीडियो पसंद आए तो लाइक करना और शियर करना तो भी ना दरी करतो है वीडियो को शुरू कर लेते हैं इसराइली कमांडों दुनिया के बहतरें कमांडों में गिने जाते हैं ये कमांडों किसी भी ओपरेशन में सफलता हासिल करने का हुनर रखती है इन कमांडों की गोरिला निती का दुनिया में कोई तोर ही नहीं है मौसाथ इंस्टिटूट फॉर इंटिलिजन्स एंड ओपरेशन इसराइली खुफिया संस्था यानि की इंटिलिजन्स एजन्सी है यहाँ दुनिया बर में खौफ का दुसरा नाम माना जाता है मौसाथ अपने दुश्मनों को दुनिया के किसी भी कोने से ढून कर उसे मारने का खतम करने का होसला रखता है इसलिए इसराइल के दुश्मन इससे डरते हैं इसे मौत का दूसरा नाम भी कहते है पूरा देश एंटि बलेस्टिक मिसाल से लेस है अर्थात देश के किसी भी कोने में एंटि बलेस्टिक मिसाल सुसजित है इसराइल के पास अपना सेटेलाइट सिस्टेम है जो दुनिया के कुछ चुनिंदा देशों के पास ही है इसराइल इसे किसी भी देश के साथ साजा नहीं करता इसकी मदद से इसराइल किसी भी दुनिया के किसे भी कौने में डोन हमला कर सकता है इसराइल के पास गातक से गातक टेंक मुझूद है जिसकी मदद से इसराइल ने कई जंग जीती है तेलिलाह मिसाल ये मिसाल 250 किलोमीटर के अंदर किसे भी हमले को रोकने का समता रखता है इसराइल के पास गातक से गातक क्रूज मिसाल है जो काफी हलकी और आकार में छोटा होता है इसराइल मदबुर्बु एशियमस्थित एक छोटा सा देश है मदसागर और लालसागरत था अरब देशों से गिरा हुआ एक चोटा सा देश है अगर आप जानना चाहते हो कि इसराइल कितना बरा है आप इसे इस तरह से समझ सकते हो पारत का सबसे चोटा राज है गुआ इसराइल गुआ से 17 गुना बरा है बात करें इस्राइल की खेत्रफल के बारे में इस्राइल का खेत्रफल है 22,145 किलो मीटर स्क्वेर है अब बात करते हैं कोई भी आरब देश इस्राइल पर हमला करके कोई भी देश कब्जा क्यों नहीं कर पाते दरसल इसका कारण है इसराइल का डिफेंस सिस्टेम इसराइल के पास अपना ताकतवर डिफेंस सिस्टेम है अपने कभी न कभी तो सुना होगा आइरन डॉम के बारे में यह इसराइल का ताकतवर डिफेंस सिस्टेम है इस्राइल के पास तीनों जिना है यानि आर्मी नेवी येरफोर्स है जो काफी ताकतवर है बात करें इस्राइल की नेवी के बारे में आरब देश की बाप की उकात नहीं जो इस्राइली नेवी को हरा सके किसे भी देश के लिए डिफेंस सिस्टेम महत्पूर्ण होता है किसे भी देश के पास ताकदवर डिफेंस सिस्टेम हो तो उससे कोई नहीं हरा सकता और उसे युद में हराना next to impossible है इसराइल की थल सेना और भायो सेना बहुत ही ताकदवर है इन सब करनों के वज़ा से अरब देश इसराइल पर हमला करके कबज़ा नहीं कर पाते तो दोस्तो आज का वीडियो यही पर ही समाप्त करते है दोस्तो अगर आप चाहते हो कि आपका मन पसंद वीडियो बनाया जाए तो हमें कॉमेंट बॉक्स में जरूर से बताना है अज का वीडियो के सा लगा वो भी जरूर से बताना अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो एक लाइक जरूर से घर देना वीडियो को जादा से जादा शियर करना और हम्हारे चैनल में नी हो तो सब्सक्राइब करना पेल आइकें और को अलई पौटेसे ले स्लिल करना मत बूलिएगा तो मिलता हैं नेक्स्ट वीडियो पर एसा ही सांदर वीडियो लेक कराएंगेita मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे तब तक के लिए जहीं जे बारत बंद मात्रम